गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो toll life report होती है वो कैसे भरते हैं। अभी मेरा एक वीडियो है जिसमें आपको इंसर्ट रिपोर्ट के बारे में बताया गया था। Toll life report के बारे में आप पूरे यूट्यूब पे देख लोगे वीडियो, बताया नहीं गया होगा कैसे भरा जाता है। तो ये भी ज़रूरी होता है ऑपरेटर को। और तो आप लोग को चलो मैं बता देता हूँ किस तरीके से भरते हैं। और ये देखिए एक सुपर ऑटो का है, एक कंपनी है, मैंने एक एग्जांपल के तौर पे लिया हुआ है। तो ये सुपर ऑटो कंपनी है, यहाँ पे कंपनी का नाम रहेगा और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं टूल चेंज रिपोर्ट है, है ना। तो आपको ये सब चीज़ें ऑलरेडी भरी होंगी और ये सब आपने देख लिया। तो इसमें पहला है कि डेट, शिफ्ट और टाइमिंग, मतलब कि कौन से डेट को लिया जा रहा है और कौन सी शिफ्ट है और टाइमिंग क्या है। तो मान लीजिए कि आज तारीख है हमारी कितनी, आज है सत्रह तारीख, सत्रह तारीख को लिया गया है और तीसरा महीना है दो हज़ार बाईस है। इस तारीख को लिया गया और डे, और हमारी जो शिफ्ट है ए है, ए मतलब होता है डे हो गया, तो ए आपकी शिफ्ट हो गई। उसके बाद फिर टाइमिंग क्या थी, तो इस तरीके से आप लगा सकते हो अंडरस्कोर। उसके बाद फिर जान लो कि नौ बजे आपका जो है ये टूल लिया गया था, ठीक है, रात को। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि मशीन नंबर, मशीन नेम, तो ये दो चीज़ें लिखी हुई हैं। तो दोनों चीज़ों को आपको देख लेना है। पहले तो मैं थोड़ा सा इसको मैं बता देता हूँ कैसे आपको भरना है। पहले मशीन नंबर, मशीन नंबर की आप कौन सा मशीन चला रहे हो, तो ये vmc का है, मैं vmc का बता रहा हूँ, सीएनसी भी आप लिख सकते हो। vmc मान लो कि 23 नंबर की आप मशीन चला रहे हो, ओके, तो मशीन का नंबर लिख सकते हो या मशीन का नाम भी लिख सकते हो कि कौन सी मशीन है, सीएनसी vmc जो भी है। और पार्ट नेम या पार्ट नंबर, मतलब दोनों में से आपको दोनों लिख सकते हैं या एक भी लिखोगे तो चलेगा। तो मान लो कि आपने जो पार्ट का नाम है, मान लो कि आपने चलाया है cover R H, cover R H है ना। कवर आर एच मतलब होता है जैसे कि ये राइट हैंड का कोई कवर होता है बाइक का, उस तरीके से आप मान सकते हो। और इसका पार्ट नंबर है C four double zero, C four double zero मतलब सी फोर हंड्रेड, ओके। और ये कौन सा है, ओ पी टेन क्या होता है, ओ पी टेन है ये, ठीक है। ओ पी टेन और ओ पी ट्वेंटी क्या होता है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। देखिए ओ पी टेन होता है फर्स्ट सेटअप। फर्स्ट सेटअप मतलब कि जिसमें कि मान लो कि vmc जब होती है तो पहले में फर्स्ट सेटअप में मान लो कि टैपिंग हुई, थ्रेडिंग हुई, दो तीन ऑपरेशन हुए, उसके बाद जब वो फाइनल होगा तो वो उसको बोलते हैं ओ पी ट्वेंटी। तो ये हमारा ओ पी टेन का है, मतलब कि फर्स्ट सेटअप का है, ठीक है। अब हो गया टूल नेम, मतलब कौन सा आप टूल को बदल रहे हो। तो मान लो कि आपने टैपिंग का टूल चेंज किया, यहाँ पे टैपिंग कर सकते हो या थ्रेडिंग कर सकते हो, लेकिन vmc में ख़ास तौर से टैपिंग ही बोला जाता है, तो इसको बोलते हैं M six into one point five, मतलब कि आपने एम सिक्स का टैप चेंज किया है जो कि वन पॉइंट फाइव का है। ओके, तो ये आपने कौन सा चेंज किया, टैप। ये तो आप समझ गए होंगे, टैप मतलब होता है टैपिंग, टैपिंग मतलब कि चूड़ी, चूड़ी, समझ रहे हो आप। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा है कि टूल क्वांटिटी, आपने कितनी क्वांटिटी में टूल लिया, मतलब कि वीएमसी में दो तीन टैपिंग होती हैं, तो मान लो कि आपको एक ही, एक ही क्वांटिटी चाहिए, एक ही टूल ख़राब हुआ है, तो आपने एक क्वांटिटी का जो है वो टूल ले लिया है। अब यहाँ पे आ गया कि सुपरवाइज़र और सुपरवाइज़र एंड ऑपरेटर नेम, मतलब कि दोनों का नाम लिखना। सुपरवाइज़र कौन है, मान लो कि कोई है राजागिरी, कोई सुपरवाइज़र है, और कोई ऑपरेटर है राणा प्रताप। तो जैसे कि ये सुपरवाइज़र हो गए और ये हो गए ऑपरेटर, तो इन दोनों को से आप डाल सकते हो। ये दोनों का नाम भरना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि ये आगे देखा जाता है कि किस सुपरवाइज़र के अंडर में किस लड़के ने टूल को चेंज करवाया है, ठीक है, और ये टूल रिपोर्ट जो है वो आगे तक जाती है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है रीज़न फॉर चेंज, मतलब किस लिए चेंज किया गया है। तो यहाँ पे लिखा है when where they is tool life is over then reason for change should be tool life over within quantity, मतलब कि क्वांटिटी लिखिए कि उस टूल ने, मतलब टैपिंग के टूल ने कितनी क्वांटिटी में पार्ट्स को निकाला है और किस वजह से टूल को चेंज किया जा रहा है। ओके, तो आप देख रहे हो यहाँ पे स्टैंड का एक दिख रहा होगा, इतनी मेहनत से वीडियो बना रहा हूँ तो आप लोग इसको लाइक ज़रूर करिएगा अगर अच्छा लगे तो, नहीं तो फिर कोई बात नहीं। तो मान लीजिए कि टूल की जो toll life report, tool life है वो ओवर हो गई है, है ना। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो due to wear out, wear out O U T, ठीक है, फिर O U T wear out tool life, ठीक है, due to wear out tool life. अब यहाँ पे लिखने क्वांटिटी लिखनी है कि मान लो कि आपने तैंतीस सौ क्वांटिटी को मारा है टोटल, ओके, तो तैंतीस सौ क्वांटिटी इस जो कि टैप ने मारी हुई है, और किस लिए, क्योंकि जो टूल है उसकी जो है टूल लाइफ है वो वेयर हो चुकी है। वेयर मतलब होता है कि ख़राब हो जाना। चलिए अब यहाँ पे आ गया कि old tool details tool number, मतलब कि जो पुराना पुराना जो आपने चेंज करो उसका भी लिखना होता है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया था, एम सिक्स का टैप लग रहा है वन पॉइंट फाइव का, ओके। तो यहाँ पे आप आगे लिख सकते हो टैप, टैप मतलब टैपिंग, ठीक है। और यहाँ पे लिखा है कि ओल्ड टूल सबमिटेड टू, मतलब कि ये जो पुराना टूल है इसको भी दिखाना होता है कि जब नया टूल लिया था तो जो पुराना वाला टूल कहाँ रखा हुआ है, तो इसको भी बताना होता है कि आपने किसको सबमिट किया, किसको दिया। तो आप लिख सकते हो मिस्टर सुरेश, मिस्टर सुरेश सिंह, ठीक है। मिस्टर सुरेश सिंह को आपने जो कि पुराना जो टूल था वो दे दिया है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें भरनी ज़रूरी होती हैं। नीचे कुछ और भी है, डिटेल्स देख लेते हैं जल्दी जल्दी। New tools details and new tool details and tool number. नया टूल का जो है आ, कौन सा टूल है, तो ये है कितना, जैसे कि मैंने बताया था टैप है और एम सिक्स का टैप है वन पॉइंट फाइव का, ये लिखना होगा। उसके बाद फिर न्यू टूल रिसीव टू, मतलब कि आपको जो टूल है वो किससे रिसीव हुआ, किससे मिला। तो मान लो कि ये टूल आपको मिला है सुजीत से, ओके। तो इसमें कई लोगों का नाम होता है और मान लो कि ये तो अलग-अलग नाम मैंने बताया है, जैसे कि मान लो एक ही पोस्ट पे दो तीन दो तीन अगर मान लो कोई नहीं है तो उसका भी नाम लिखा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सुजीत से आपको टूल मिला है, सुजीत, सुजीत सिंह से टूल आपको मिला है। अब नीचे बस दो चीज़ें और बची हुई हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो, थोड़ा सा ये ऊपर चला जाएगा तो फिर भी मैं देखो यहाँ पे लिखा है प्रोडक्शन सुपरवाइज़र रिमार्क और quality sorry quality engineer remark, मतलब कि इन दोनों की जो है कि सहमति में ये जो है आपको टूल मिला हुआ है कि इस क्वालिटी वाला चेक किया होगा, बोला होगा कि टैप ख़राब आ रहा है, टैपिंग सही नहीं आ रही है, तो सुपरवाइज़र ने उसको चेंज करवा दिया। तो यहाँ पे क्वालिटी वाले की साइन होती है, ठीक है। तो बस यही था कैसे भरना है, आपको I think समझ में आ गया होगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई लेकिन मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से बताया हुआ है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you so much.